Hello friends, this is your host from channel Uttarakhand wale. आज मैं आपके लिए कुछ इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन लेकर आई हूँ। आज हमारी वीडियो का टॉपिक है इंडियन ब्रीड। इस वीडियो में मैं बात करूंगी गद्दी भोटिया कुत्ते के बारे में। इस वीडियो को टोटल मैं तीन पॉइंट में कवर करूंगी। पहला पॉइंट HISTORY AND ORIGIN, दूसरा पॉइंट QUALITY, थर्ड पॉइंट जो हमारा रहेगा क्या ये डॉग आपके लिए परफेक्ट है या नहीं। अब बात करते हैं पहले पॉइंट की, HISTORY AND ORIGIN। इस ब्रीड का ORIGIN नॉर्मली इंडिया से बताया जाता है, स्पेशली वेस्टर्न हिमालयन रीजन से, जिसके अंदर स्टेट आती है हिमाचल प्रदेश और Uttarakhand. इस डॉग ब्रीड को ज़्यादातर गद्दी भोटिया ट्राइब ही यूज़ करते हैं। लोकल गार्डनिंग की तरह शीप्स को शीप डॉग की तरह यूज़ करते हैं। इस डॉग को ब्रीड भी इसीलिए कराया गया था एक प्रॉपर डोमेस्टिक डॉग बनाने के लिए। और ये एक बहुत अच्छा डोमेस्टिक डॉग है। ये जो शीप्स होते हैं उनको रोटेट करता है, जो वाइल्ड एनिमल है जैसे लेपर्ड। और ये माना जाता है कि दो भोटिया गद्दी कुत्ते एक लेपर्ड को मार सकते हैं। इस ब्रीड को और नामों से भी जाना जाता है, जैसे कि Himalayan sheep dog, Indian panther hound. अब हम बात करते हैं सेकंड पॉइंट की, जो है QUALITY। ये लार्ज साइज डॉग ब्रीड है। इसका कोड मीडियम और लार्ज दोनों कोड में मिलता है। इस डॉग ब्रीड का जो बोन स्ट्रक्चर होता है वो बहुत हैवी होता है, मस्कुलर शरीर होता है, प्रॉपर शीप डॉग है ये। इस डॉग का जो ब्रीड का माउथ होता है वो बहुत चौड़ा होता है। इसके गले में काफ़ी जो इसके हेयर्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा हैवी होते हैं। आप जैसे कि बोल सकते हो लाइक अ बब्बर शेर, है ना। हैवी हेयर का एक बंच होता है जिससे कि इस ब्रीड को जो कि एक रॉयल लुक प्रोवाइड करता है। अब हम बात करते हैं इसके कलर की। ये ज़्यादातर ब्लैक और टैन जो डार्क कलर होते हैं उसमें मिलता है और ये fawn colours like reddish, black and white colour में भी अवेलेबल हो जाता है। अब मैं आपको बताती हूँ कि इसका वेट, जो मेल का वेट होता है इस ब्रीड का वो आपका 60 से 105 केजी तक होता है। फीमेल का होता है 50 से 65 केजी। और जो इसकी हाइट होती है 18 से 24 इंचेस के बीच में होती है। जो इसका लीटर साइज होता है 6 से 8 पपीज़ का होता है। एंड जो इसकी लाइफ है वो 8 से 15 इयर्स तक की होती है। ओके, अब हम बात करते हैं थर्ड पॉइंट की, क्या ये डॉग आपके लिए परफेक्ट है या नहीं। मैं कुछ पॉइंट्स बताऊंगी जिससे आप देख सकते हैं कि आपके लिए ये परफेक्ट है या नहीं। पहला पॉइंट और मेन पॉइंट, ये जो ब्रीड है फर्स्ट ऑफ ऑल ये इंडोर ब्रीड नहीं है। इस आप डॉग को छोटे एरिया में रख ही नहीं सकते हो, ये बड़े एरिया में रहने वाली ब्रीड है। ये बहुत बढ़िया वॉच डॉग है, गार्ड डॉग है और आपकी फैमिली को पैक की तरह प्रोटेक्ट करेगा वाइल्ड एनिमल से और स्ट्रेंजर से। अब हम बात करते हैं इसकी ग्रूमिंग की। इसके लॉन्ग कोट होता है तो आपको कम से कम इसको वीक में 3 से बार ब्रश करना ज़रूरी है, मंथ में 2 से 3 बार इसको बाथिंग कराना ज़रूरी है, जिससे कि क्या है इसका कोट और जिसकी स्किन है वो हेल्थी रहे। अब बात करते हैं इसके टेम्परामेंट की, वो कैसा है। ये बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक डॉग है। ये बच्चों के साथ बहुत अच्छे से घुला मिला रहता है, खेलता है, उनके साथ बहुत अच्छे से रहता है। अब अगर आप इसको बचपन से ही सोशलेबल बनाओगे तो ये आपके साथ और अच्छे से इन्वॉल्व हो जाएगा।
जैसे कि मैंने पहले ही बताया है कि आपकी फैमिली को पैक की तरह प्रोटेक्ट करेगा, गार्ड करेगा स्ट्रेंजर से और आपको बचाएगा, क्योंकि इसका काम भी यही है। ये वाइल्ड एनिमल से पहले शीप्स को बचाता था, इसीलिए इसको शीप डॉग भी कहा गया है। अब बात करते हैं इसकी एक्सरसाइज की। इस डॉग को कम से कम दो घंटे की एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये एक एनर्जेटिक डॉग है, तो दो घंटे की एक्सरसाइज इस डॉग के लिए, ब्रीड के लिए मस्ट है। अब ये यहाँ तक आपकी इन्फॉर्मेशन थी। अब मैं आपको एक और चीज़ इन्फॉर्म करना चाहूँगी, अगर कोई भी original भोटिया पप्पी बाय करना चाहता है तो इस वीडियो में जो कॉन्टैक्ट दिया है आप उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thank you so much. इसी के साथ हमारी वीडियो ख़त्म होती है। मुझे लगता है मैंने काफ़ी कुछ आपको बता दिया है। अगर इसके अलावा फिर भी कुछ मिसिंग रहता है, आपके कोई क्वेश्चन होते हैं, तो आप मुझसे कमेंट्स के थ्रू प्लीज़ पूछ सकते हैं। हमें सपोर्ट करें मोर वीडियोज़ के लिए, मोर इन्फॉर्मेशन के लिए। लाइक करना ना भूलें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। And thank you so much for your support. Good luck.